दोस्तों, अगर आपने Ration card के लिए अप्लाई किया है और बहुत दिन हो गए हैं और आपको मालूम नहीं चल रहा है कि आपका Ration card बन गया है या नहीं बन गया है, तो आज मैं आपको दो तरीके बताने जा रहा हूं जिनसे आप चेक कर सकते हैं कि आपने जो Ration card के लिए अप्लाई किया था तो Ration card बन गया है या फिर नहीं बन गया है। Namaskar dosto, मैं हूं आपका दोस्त RAMRAJ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Information tyagi। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। इस चैनल पर मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोज़ लाता रहता हूं। तो चलिए बताते हैं आपको कि कैसे आप चेक कर सकते हैं कि आपका अप्लाई किया हुआ Ration card बन गया है या फिर नहीं। तो अपने Ration card के आवेदन की स्थिति जानने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना है उमंग। ये देख सकते हैं मैंने उमंग लिख के सर्च किया है तो उमंग की ऑफिशियल वेबसाइट आ गई है Umang dot G O V dot in, इस पर क्लिक कर देंगे। ये देख सकते हैं उमंग का ऑफिशियल पेज ओपन हो गया है। ये काम आप एप्लीकेशन में भी कर सकते हैं और ब्राउज़र में भी कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल अभी ब्राउज़र में करके दिखाने जा रहा हूँ। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले थ्री लाइन पर क्लिक करना है। ये मैंने क्लिक किया तो देख सकते हैं दाहिनी तरफ लिखा हुआ है सर्विसेज का ऑप्शन आ गया, कई ऑप्शन है जिसमें सर्विसेज पर क्लिक करना है। ये मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आते हैं तो देख सकते हैं लिखा हुआ है, कई ऑप्शन है। तो जहाँ पे लिखा हुआ मेरा राशन, तो इस पर क्लिक कर देंगे मेरा राशन पर। आप देख सकते हैं यहाँ पे कई स्टेट का जो भी Umang Portal पर जो भी स्टेट का Ration card की फैसिलिटी उपलब्ध है वो सभी स्टेट यहाँ पे आ गए हैं। तो यहाँ पर मैं एक पर क्लिक करता हूँ। ये मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पे देख सकते हैं कई ऑप्शन आ गए हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे ऊपर व्यू Ration card डिटेल, यहाँ से आप अपने Ration card की डिटेल देख सकते हैं अगर बना हुआ है, और अगर अप्लाई किया हुआ है तो यहाँ पे लिखा हुआ है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, यहाँ पे आपने जो भी अप्लाई किया हुआ होगा तो उसका स्टेटस यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक कर देंगे। ये देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे जब आपने अप्लाई किया होगा तो आपको एक नंबर मिला होगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर और मोबाइल नंबर, ये दो चीज़ें डाल देनी है। तो आपने जब अप्लाई किया होगा तो आपको नंबर मिला होगा, रेफरेंस नंबर या फिर ये जो भी नंबर है, और उसके बाद मोबाइल नंबर जो रजिस्टर किया होगा आपने, इसको डाल के गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ओटीपी डाल के जब सबमिट करेंगे तो आपको अपने Ration card की पूरी डिटेल मिल जाएगी कि बना है या नहीं बना है, जो भी स्टेटस होगा, एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है, उसकी पूरी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और चलिए अब आपको बताते हैं, अगर इस तरीके से आपको नहीं मिलता है, यहाँ पर चेक करने के लिए ऑप्शन नहीं आता है, आपकी स्टेट का यहाँ पे नहीं शो करता है चेक करने के लिए, तो मैं दूसरा तरीका बताता हूँ, वहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपका Ration card बन गया है या नहीं बन गया है। सबसे पहले आपको N F S A dot G O V dot in इस पोर्टल पर आ जाना है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट भी आ सकते हैं। और इस पोर्टल पर आने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा हुआ है Ration card। अगर आपका ऐसे शो नहीं कर रहा है तो आपको सबसे पहले अपने ब्राउज़र को डेस्कटॉप साइट पे कर लेना है, तो सारे ऑप्शन आ जाएंगे। उसके बाद ये Ration card का जो ऑप्शन है ये इस पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन आ गए हैं, व्यू Ration card डैशबोर्ड और ration card detail on state portal. तो नीचे वाले पे क्लिक कर देना है, ration card detail on state portal.
ये देख सकते हैं अब स्टेट पोर्टल ओपन हो गया है। अब यहाँ से आपको अपना स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। आप जिस भी स्टेट से हैं वो स्टेट सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैं एक स्टेट सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब ये देख सकते हैं पॉपअप आ गया है, तो इसको ओके कर देना है। और ये आप जो स्टेट सिलेक्ट करेंगे वहाँ का आ जाएगा। तो मैंने यूपी का सिलेक्ट किया है तो वहाँ का आ गया है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे आपको अपना ज़िला सिलेक्ट करना है, तो मैं अपना ज़िला सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये देख सकते हैं ज़िला आ गया है। अब यहाँ पे आपको देख लेना है कि आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं या, या फिर शहरी क्षेत्र से, यानी ये ऊपर है नगरीय क्षेत्र और नीचे है ग्रामीण क्षेत्र। तो मैं अपना क्षेत्र सिलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से जो भी करना चाहें वो कर सकते हैं। तो इसमें जो है आपको ब्लॉक सिलेक्ट करना है, यानी शहरी क्षेत्र में होंगे तो टाउन सिलेक्ट करेंगे और ग्रामीण क्षेत्र में होंगे तो ब्लॉक सिलेक्ट करेंगे। तो जो भी है आपका जो लगता है उसको आप सिलेक्ट कर लेंगे। ये देख सकते हैं ओपन हो गया है। अब आपको यहाँ पे ग्राम पंचायत अपनी सिलेक्ट करनी है, जो भी ग्राम पंचायत होगी उसको सिलेक्ट कर लेंगे। ये मैंने एक ग्राम पंचायत सिलेक्ट कर ली है। अब यहाँ पे देख सकते हैं आपके Ration card का प्रकार क्या है, पहले तो ये आपको सिलेक्ट करना है। अगर पात्र गृहस्थी है तो उसका सिलेक्ट करेंगे और अंत्योदय है तो उसका आपने जिसके लिए भी अप्लाई किया होगा उसको सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे दुकानदार का नाम भी दिखा रहा है, जो भी ग्राम पंचायत में आपने सिलेक्ट किया है वहाँ पे जो होगा सरकारी दुकान, जिस दुकान जिसके नाम पर होगी उसका नाम आ गया है। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेंगे कि Ration card की कैटेगरी क्या है, अंत्योदय या पात्र गृहस्थी। तो एक मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर पूरी डिटेल दी हुई है दुकान की और अपने के क्षेत्र के बारे में। और यहाँ पे देख सकते हैं पूरी लिस्ट आ गई है, डिजिटल Ration card संख्या यानी Ration card नंबर और धारक का नाम, पिता पति का नाम, माता का नाम और यूनिट। तो अब यहाँ से आपको अपना नाम सर्च करना है। अगर आपने अप्लाई किया हुआ है और यहाँ पे अगर आपका नाम मिल जाता है तो अपने नाम के जो Ration card होगा उस पर नंबर जो होगा उस पर क्लिक करेंगे। मान लिया जैसे कोई सा भी नाम सर्च कर लेते हैं हम यहाँ पे, और सर्च करने के लिए आपको एक शॉर्टकट ट्रिक बताते हैं, क्योंकि लिस्ट जैसे बड़ी होती है वहाँ पे एक एक नाम ढूँढने में मुश्किल पड़ती है। तो सबसे पहले आपको एक थ्री डॉट पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद अब यहाँ पे नीचे आएंगे, देख सकते हैं लिखा हुआ है फाइंड इन पेज, इस पर क्लिक कर देंगे। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर लिखने के लिए आ गया है। यहाँ पे आप जो भी लिखना चाहें, जो भी नाम है आपका, तो उसके कुछ अक्षर लिख लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लिख लिया है तो वो नंबर हाईलाइट हो गया है, वो अक्षर से जो भी नाम है वो यहाँ पे हाईलाइट होके आ गया है। तो इस प्रकार से आप अपना नाम सर्च कर सकते हैं। और अगर आपका नाम जब दिखता है, या फिर कई बार होता है एक नाम के अगर उस ग्राम पंचायत में ज़्यादा लोग हैं तो एक से ज़्यादा नाम भी दिखेंगे, तो उसके सामने आपका जो Ration card होगा उस पर क्लिक कर देना है, जो Ration card नंबर होगा। तो मैंने Ration card नंबर पर क्लिक किया तो देख सकते हैं यहाँ पे Ration card की पूरी डिटेल आ गई है, नाम जिसके नाम पर है और पूरी डिटेल, Ration card नंबर और उसके बाद में सदस्यों का नाम, यानी Ration card में जितने सदस्य ऐड हुए हैं उनके सबके नाम आ गए हैं। तो आप यहाँ से मैच कर सकते हैं कि आपका ही है या फिर किसी और का है। अगर इसमें आपका नहीं होता है तो आपके नाम का जो दूसरा होगा उसमें आप चेक कर सकते हैं कि वो आपका है या नहीं है। अगर इस लिस्ट में आपका नाम मिल जाता है तो मतलब कि आपका Ration card जो आपने अप्लाई किया था वो बन गया है। इस लिस्ट में आपका नाम नहीं मिलता है तो फिर आपका Ration card अभी तक नहीं बना है। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं कि आपने जो Ration card के लिए अप्लाई किया था तो Ration card वो बन गया है या फिर नहीं बन गया है, और अगर बन गया है तो आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। इस चैनल पर मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।